हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार और आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपको मैं आज मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक की लेटेस्ट अपडेट बताने जा रहा हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर हम गेस्ट फैकल्टी पोर्टल यानी कि मध्य प्रदेश का अतिथि शिक्षक पोर्टल पर आ चुके हैं लाइव, और यहां पर हम महत्वपूर्ण सूचनाएं पर जाते हैं जो कि सर्कुलर और आदेश है। तो आप देख सकते हैं लेटेस्ट अपडेट आज की कि एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को यहाँ पर आपका एक D P I की तरफ से महत्वपूर्ण आदेश एवं सर्कुलर सर्कुलर डाला गया है। तो D P I की तरफ से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो यूज़र I D को मर्ज करने विषयक, इसका मतलब यह है कि ऐसे बहुत सारे जो है कैंडिडेट्स हैं जिनकी दो दो I D यहाँ पर है, तो उन दो I D को किसी एक I D पे मर्ज करने के लिए यहाँ पर जो है ये नोटिफिकेशन निकाला गया है। तो ये I hope कि आपके काम का नहीं है। चलिए अब आपके काम की चीज़ हम देख लेते हैं कि आप सभी लोगों का क्वेश्चन यह है कि लगभग एक महीने से भी ज़्यादा होने लगे हैं और यहाँ पर अतिथि शिक्षक का जो सेकंड राउंड है उसकी चॉइस फिलिंग ही करवाई जा रही है। आखिर मेरिट या जो स्कूल का आवंटन होगा वो कब तक होगा, तो इसकी जानकारी तो फ़िलहाल अभी तक किसी के पास नहीं है, लेकिन एक अनुमान लगाया जा रहा है कि दस तारीख तक कहीं ना कहीं आपका स्कूल आवंटन किया जा सकता है, क्योंकि वर्तमान में अभी जो है एक दो दिन और आपके लग सकते हैं पोर्टल के अपडेशन के कार्य में। उसके बाद में आपकी यहाँ पर नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी की जाएगी। जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होगी तो आपको पता चल जाएगा कि मेरिट कब आएगी या स्कूल का आवंटन कब होने वाला है। और साथ ही साथ में आपको यहाँ पर जो है सभी लोगों की प्रोफाइल में चॉइस फिलिंग को अनलॉक किया गया था। तो I hope कि आप में से बहुत सारे लोगों ने अपनी अपनी जो है लॉगिन I D और पासवर्ड डा, डाल के यहाँ पर लॉगिन किया होगा और अपनी चॉइसेस को फिर से लॉक कर दिया होगा एवं नए स्कूल्स को ऐड कर लिया होगा। तो जैसा कि आपने अभी तक नहीं किया है तो आप और थोड़ा सा वेट कर सकते हैं और कहीं ना कहीं पोर्टल में जो भी वैकेंसियाँ अपडेट होते जा रही है उनको भी आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। फिर उसके बाद में आप लॉक करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं यहाँ पर कुछ ना कुछ लाभ होने वाला है, क्योंकि जिन लोगों ने अपनी प्रोफाइल अपनी चॉइसेस को लॉक कर लिया है, यदि कोई वैकेंसी बढ़ती है तो वो उसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर वैसे तो सभी लोगों को चॉइसेस को लॉक करना है, लेकिन उसको लॉक करने की कहीं ना कहीं डेट आपके सामने ज़रूर आएगी, और नहीं भी आती है तो आप जो है जल्द से जल्द अपना चॉइस फिल करके और अपनी चॉइसेस को लॉक कर सकते हैं।
चलिए सब अब बात करते हैं कि यहाँ पर अभ्यर्थियों की सूची कैसे देखें। यदि आपने जो है अपना सत्यापन करवाया है या आप जो है स्कूल में पढ़ा रहे हैं तो आप यहाँ पर जो है अपने अभ्यर्थियों की सूची देखे पे क्लिक कर सकते हैं और अभ्यर्थियों की सूची देख सकते हैं। उदाहरण के लिए हम कोई भी डिस्ट्रिक्ट ले लेते हैं, जिला और ब्लॉक, और वहाँ के जो है कैप्चा कोड भी एंटर कर देते हैं। कैप्चा कोड एंटर करने के तो हमने कैप्चा कोड एंटर किया है और डिटेल्स देखे पे क्लिक करते हैं तो ये हमारे सामने एक सूची ओपन हो चुकी है। मतलब आपका जो डिस्ट्रिक्ट है और आपने जिस ब्लॉक से एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय ब्लॉक चूज़ किया था, सेलेक्ट किया था, उस ब्लॉक पर आप जाइए और लिस्ट देखिए। और यदि आपने अभी तक अतिथि शिक्षक में ज्वाइन नहीं किया है तो आपका नाम यहाँ पर ज़रूर मिलेगा। इस लिस्ट में आप अपना नाम देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर नेम के साथ में फादर का नेम भी है, आप मिलान कर सकते हैं। और साथ ही मोबाइल नंबर के लास्ट के चार लेटर्स भी आपको दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपना नाम ढूंढ सकते हैं। इस लिस्ट में आपको जो है मतलब आप अभ्यर्थी हैं, इस इस लिस्ट में उन लोगों का ही नाम मिलेगा जिन्होंने संकुल में जाकर के अपना एप्लीकेशन का सत्यापन कराया है, और किसी एक ही ब्लॉक में आपका नाम मिलेगा और ख़ास रूप से उस ब्लॉक में ही आपका नाम मिलेगा जिस ब्लॉक से आपने एप्लीकेशन भरते समय अपना चूज़ किया था ब्लॉक को। और साथ ही साथ में यहाँ पर चॉइस फिलिंग आपने चाहे किसी भी ब्लॉक में और ज़िला में किया हो, उससे यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है। जिन लोगों का सत्यापन हुआ है उन लोगों के नाम की लिस्ट ये है, और साथ ही साथ में जिन लोगों का सत्यापन हो चुका है और जो अभी अतिथि शिक्षक में कार्यरत है, मतलब इक्यावन हज़ार शिक्षक जो कि अभी ज्वाइन हो चुके हैं फर्स्ट राउंड में, तो उनका नाम आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। उनका नाम आपको देखना रहेगा तो उनका नाम आप कहीं ना कहीं प्रगति रिपोर्ट में जाके और शाला में कार्यरत अतिथि की सूची या संकुल ज्वाइनिंग प्रगति रिपोर्ट या शालाओं में कार्यरत जो है शिक्षकों की सूची पर आप क्लिक करके और बहुत ही आसानी से अपना जो है ज्वाइनिंग की डिटेल्स देख सकते हैं। I hope कि आपको सारी जानकारी क्लियर हो चुकी होगी।